हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे चैनल में एक बार फिर से। जैसा कि आप लोग वीडियो देख चुके हैं, मेरा प्रीवियस वीडियो जो मैं paytm पे बनाया हूँ, और ये वीडियो आपको एक कंप्लीट वीडियो मैं बनाने वाला हूँ कि आप कैसे कैसे स्टेप बाय स्टेप paytm को अकाउंट को फॉलो कर सकते हैं। सबसे पहले आप गूगल प्ले स्टोर पे जाएंगे, वहाँ पे paytm सर्च करेंगे और सबसे पहले उसको मैं उस ऐप को इंस्टॉल करेंगे। तो मैं यहाँ पे paytm सर्च कर रहा हूँ और मैं इसको इंस्टॉल कर चुका हूँ, तो मैं इसे ओपन करता हूँ। यहाँ पे जैसे आप ओपन ओपन करेंगे, आफ्टर that आपको यहाँ पे मोबाइल नंबर मांगेगा वेरिफिकेशन के लिए। तो आप जो भी Bank account से लिंक है मोबाइल, उसको यहाँ पे डालेंगे। मैं यहाँ पे डालता हूँ और जस्ट वेरीफाई करता हूँ। तो यहाँ पे जस्ट लॉगिन आपका हो चुका है। आफ्टर that आप देखेंगे लेफ़्ट साइड जो सबसे ऊपर कॉर्नर है, यहाँ पे आपको एक आईडी बनाना पड़ेगा आपको ये, तो यहाँ पे आपको रजिस्टर करना पड़ेगा सबसे पहले। अगर आप रजिस्टर नहीं किए हैं तो यहाँ पे आप देखें लॉगिन टू कंटिन्यू या फिर क्रिएट एन अकाउंट, ये दो दे रहा है। तो अगर आप पहले से किए हैं तो लॉगिन कर सकते हैं, अगर नया अकाउंट बनाना चाहते हैं तो क्रिएट एन अकाउंट पे क्लिक करेंगे। तो मैं जस्ट लॉगिन करता हूँ, मेरा अकाउंट यहाँ पे है। तो यहाँ पे जस्ट मोबाइल नंबर आपको वेरिफिकेशन के लिए मांगेगा। तो यहाँ पे आप जैसे ही मोबाइल नंबर वेरीफाई करेंगे तो आप वो डिटेल भरने के बाद आपको एक एसएमएस आएगा। एसएमएस के थ्रू आपको ओटीपी आएगा जो वेरीफाई करेगा paytm के थ्रू। यहाँ पे देख रहे हैं जैसे वेरीफाई मोबाइल नंबर कर रहा है, तो यहाँ पे वेरिफिकेशन हो चुका है मेरा। आफ्टर that आप देखेंगे ये आपका इंटरफेस खुल चुका है पूरा फुल टू paytm का। अलग-अलग सेक्शन डिवाइड हुआ है, अलग-अलग सेक्शन में अलग-अलग इसमें डिटेल्स दिए हुए हैं। तो सबसे पहले आप सेंड मनी और ये सब दिया है, ये आप सेंड मनी दिया हुआ है, फिर माई paytm दिया हुआ है जैसे आप देख रहे हैं, फिर रिचार्ज एंड बिल पेमेंट यहाँ पे, तो ये है आपका सेंड मनी है, इसमें अलग-अलग दिया है। Scan and pay to mobile आपको ट्रांसफ़र करना चाहते हैं टू सेल्फ या फिर अदर अकाउंट, Bank account में आप सेंड करना चाहते हैं। तो यहाँ पे अलग-अलग दिया हुआ है, सेक्शन डिवाइड हुआ है। सेंड मनी का अलग सेक्शन डिवाइड हुआ है, फिर माई paytm का अलग सेक्शन डिवाइड हुआ है। जैसा कि आपको जानते हैं कि आप जानते हैं कि paytm में कंटिन्यूअस आप अपने ऐप पे अपडेट लाता रहता है। तो अलग-अलग टाइम अलग-अलग यहाँ पे ऑफर्स भी, कई ऑफर्स भी चलते रहते हैं। तो मैं हर एक चीज़ डिटेल में बताता हूँ, ठीक है दोस्तों। तो सबसे पहले मैं माई अकाउंट पे गया यहाँ पे, तो आप देख रहे हैं यहाँ पे अकाउंट एंड बैलेंस हिस्ट्री में यहाँ पे आपको दिया है कि आपका अकाउंट है, फिर इसमें Paytm बैंक है और Paytm पोस्टपेड है। तो यहाँ पे अलग-अलग सेक्शन दिया हुआ है जो आप यूज कर सकते हैं। तो यहाँ पे और जस्ट मैंने बैक गया तो यहाँ पे मैं देखता हूँ, जैसा कि आप देख रहे हैं Paytm हिस्ट्री जो जो आप पेमेंट हिस्ट्री किए हैं ये दिया हुआ है। और आप यहाँ पे देख रहे हैं बीच में स्कैन एंड क्यूआर, यहाँ पे आप अगर पेमेंट करना चाहते हैं तो यहाँ से आप डायरेक्ट स्कैन करके आप पेमेंट कर सकते हैं। या कई भी मर्चेंट रखे रहते हैं क्यूआर कोड, तो वहाँ पे आप जाके इस, इसके थ्रू डायरेक्ट कर सकते हैं। या फिर सेंड मनी के ऑप्शन में देखेंगे स्कैन एंड पे दिया है यहाँ पे, यहाँ से भी आप स्कैन करके क्यूआर कोड को जनरेट करके उसके थ्रू आप बैलेंस पेमेंट कर सकते हैं। तो ये आपका लेफ्ट साइड ऊपर करेंगे तो ये आपका क्यूआर कोड और ये आपका पूरा पेमेंट आईडी जो है वो आपका बन चुका है। तो आप देखते हैं, नेक्स्ट मैं क्लिक करता हूँ और फिर यहाँ पे आप देख रहे हैं, यहाँ पे आपको दिया है पेमेंट पोस्टेड पेमेंट बैंक दिया है। तो यहाँ पे पेमेंट बैंक आप कैसे इसको जनरेट करेंगे या फिर ये कैसे आप प्राप्त कर सकते हैं, इसको कैसे ओपन करना है। तो ओपन करने के लिए आपको यहाँ पे फुल केवाईसी ज़रूरी है दोस्तों। सबसे पहले मैं बताता हूँ, देखते हैं यहाँ पे अलग-अलग अगर पेमेंट बैंक आप ओपन करना चाहते हैं तो अलग-अलग यहाँ पे दिया हुआ है, जो जीरो बैलेंस 2.5 इंटरेस्ट रेट मिलेगा आपको, और एफडी और डीमेट एडमिट कार्ड, ये सब आपको फैसिलिटीज़ मिलेगी इसमें अगर आप पेमेंट बैंक ओपन करते हैं तो। मैं इसे जस्ट ओपन किया और यहाँ पे आप देख रहे हैं दो चीज़ हो चुकी है, जो आपका थर्ड है वो के के वाई सी पेंडिंग है। तो ये, ये आप जाके वहाँ पे अपने प्ले जो वहाँ पे स्टोर होता है के वाई सी स्टोर, वहाँ पे जाके आप इसको वेरिफिकेशन कर सकते हैं और आपका पेमेंट बैंक ओपन हो जाएगा, वहाँ से आसानी से कर सकते हैं। ठीक है दो, दोस्तों, तो आप ज़रूर वीडियो को लाइक करिएगा। मैं आपके लिए यह वीडियो लाया हूँ दोस्तों। चलिए मैं बताता हूँ आपको कि आप बैंक को कैसे लिंक करेंगे अपने बैंक को Paytm से। ठीक है दोस्तों, तो माई Paytm पे जाएंगे, यहाँ बैंक एंड हिस्ट्री जो दिया है यहाँ पे बैलेंस एंड हिस्ट्री, तो सबसे पहले अगर आपका नहीं लिंक है तो आपको लिंक करना पड़ेगा। यहाँ पे आप देख रहे हैं लिंक योर Bank account दे रहा है, तो आप अपने अकाउंट को कैसे लिंक कर सकते हैं। ठीक है दोस्तों, यहाँ पे लिंक नाउ करेंगे। यहाँ पे जैसे लिंक नाउ करेंगे यहाँ पर आपका बैंक ओपन हो जाएगा सर्च करने के लिए कि आप जो ये लॉगिन आपका दिया गया है, जिस नंबर से आप किए हैं लॉगिन, वो किस नंबर अकाउंट में आपका रजिस्टर, किस बैंक में, तो उसी बैंक का यहाँ पे ओपन होगा। तो वो बैंक मैं यहाँ पे सर्च करता हूँ, जैसे कि मेरा सेंट्रल बैंक है तो मैं सेंट्रल बैंक का सर्च करता हूँ। तो यहाँ पे सेंट्रल बैंक, और जैसे ही आप यहाँ पे सर्च करेंगे आगे आपका जो डेबिट कार्ड है उसका डिटेल मांगेगा और एसएमएस के थ्रू यह प्रक्रिया पूरी हो जाएगी। ठीक है दोस्तों, और मैं यहाँ पे देख रहे हैं, मैं यहाँ मेरा यहाँ पे लिंक हो चुका है सेंट्रल बैंक ऑफ
ऑफ इंडिया। ये देखिए मेरा जो है बैंक वो ऐड हो चुका है सेंट्रल बैंक ऑफ इंडिया। यहाँ से आप पिन चेंज कर सकते हैं, बैलेंस इंक्वायरी कर सकते हैं। और जैसा कि आप देख रहे हैं नीचे यहाँ पे एक और ऑप्शन दिया है ऐड न्यू Bank account. यहाँ से भी आप एक नया अकाउंट ऐड कर सकते हैं। यहाँ से पिन और ये सब काफ़ी अच्छा इंटरफेरेंस बना है इसका। तो यहाँ पे अगर मान लीजिए आपको पिन जनरेट करना है, चेंज करना है, तो यहाँ पे आपके डेबिट कार्ड के सिक्स डिजिट जो लास्ट दिया है, प्लस यहाँ पे आपका मंथ और ईयर, और यहाँ पे प्रोसीड करना है। आफ्टर दैट आपसे आगे वहाँ पे पिन जनरेट करने के लिए आपका ऑप्शन आ जाएगा कि आप नया पिन जनरेट करना चाहते हैं या चेंज करना चाहते हैं। तो यहाँ से आप बहुत आसानी से हर एक चीज़ मैनेज कर सकते हैं अपने अकाउंट के लिए। तो यहाँ पे मैं बताता हूँ, और यहाँ पे आप नीचे देख रहे हैं ऐड न्यू Bank account, यहाँ से आप न्यू Bank account को भी आप ऐड कर सकते हैं। तो यहाँ से अगर आप प्लस का आइकन करेंगे वहाँ से फिर आपका अकाउंट आ जाएगा, और जो भी बैंक आपसे नंबर से ऐड हुआ है वो फिर बैंक आपको यहाँ पे ऐड कर सकते हैं। ठीक है दोस्तों, तो आप ज़रूर बता ज़रूर बताइएगा कि वीडियो कैसा लग रहा है, लाइक शेयर ज़रूर करिएगा दोस्तों। तो चलते हैं अब नेक्स्ट हम यहाँ पे आप बैलेंस एंड हिस्ट्री ये सब आपका हो गया। तो मैं आपको नेक्स्ट अलग-अलग सेक्शन जो है वो मैं बताने वाला हूँ कि आप अलग-अलग सेक्शन कैसे दे सकते हैं। ठीक है दोस्तों, चलिए स्टार्ट करते हैं। मैं यहाँ पे ओपन किया, सॉरी दोस्तों कट गया था बीच में, तो यहाँ पे मैं फिर से ओपन किया और मैं हर एक सेक्शन को अलग-अलग बताना चाहता हूँ। सेंड मनी जैसे हुआ, आप कैसे सेंड मनी कैसे कर सकते हैं और Paytm माई Paytm कैसे हैंडल कर सकते हैं, जो अलग-अलग यहाँ पे इंटरफेस बना हुआ है। Recharge and bill, bill payment ये भी सब कर सकते हैं अपने अकाउंट से, अकाउंट से। और यहाँ पे आप देख रहे हैं क्रेडिट कार्ड एंड लोन, ये सब भी आप कर सकते हैं। और यहाँ पे टिकट बुकिंग ऑप्शन दिया है, ग्रोथ योर हेल्थ दिया है, सॉरी वेल्थ है दोस्तों। तो यहाँ पे आप अलग-अलग जो यहाँ पे दिया है सेक्शन, इंश्योरेंस हुआ और सेव मोर विथ Paytm, तो यहाँ पे मैं अलग-अलग इंटरफेरेंस जो भी बना हुआ है मैं वो सबको डिस्क्राइब करना चाहता हूँ डिटेल के साथ। ठीक है दोस्तों, तो बने रहिए मेरे साथ। तो सबसे पहले मैं सेंड मनी का जो ऑप्शन दिया है तो ये मैं आपको बताना चाहता हूँ अलग-अलग सेक्शन का जो बना हुआ है। तो सबसे पहले आप मनी को कैसे सेंड कर सकते हैं, ठीक है दोस्तों, यहाँ पे आप ऑप्शन पे देख रहे हैं स्कैन एंड पे। तो स्कैन एंड पे जो ऑप्शन दिया है यहाँ पे आप स्कैन करके अपने Paytm के थ्रू बैलेंस सेंड कर सकते हैं। जैसे आप मार्केट में कोई सामान लिया या कोई भी कहीं भी, तो वहाँ पे क्यूआर कोड रखा रहता है, वहाँ पे आप स्कैन करेंगे और आफ्टर दैट यहाँ से आप जितना पेमेंट करना हुआ आप पेमेंट कर सकते हैं। वो क्यूआर कोड है वो जस्ट यहाँ पे स्कैन करके वो जनरेट करता है। जैसे यहाँ पे आप देख रहे हैं ना, ये स्कैनर है, तो यहाँ से स्कैन करेगा, आफ्टर दैट यहाँ उसका मर्चेंट का जो है वो डिटेल आ जाएगा। फिर कितना आपको पैसा पेमेंट करना है यहाँ से आप पेमेंट कर सकते हैं बहुत ही आसानी से। ठीक है दोस्तों, चलते हैं नेक्स्ट। अब जो सेक्शन दिया है टू मोबाइल, अगर आप मोबाइल में किसी को सेंड करना चाहते हैं तो उसका नंबर आपको जानना बहुत ही ज़रूरी है, क्योंकि बिना फ़ो-, फ़ोन नंबर से उसके मोबाइल नंबर से आप बैलेंस नहीं भेज सकते हैं। जैसे मैं यहाँ पे बताता हूँ, यहाँ पे आप इंटर मोबाइल नंबर करेंगे तो अगर वो Paytm से जुड़ा हुआ है तो उसका ऑटोमेटिक यहाँ पे डिटेल दे देगा। तो यहाँ पे आप फ़ोन नंबर के थ्रू भी आप पैसा भेज सकते हैं। जैसे मैं किसी का यहाँ पे देखिए, मैं मेरा हिस्ट्री दिखा रहा है, मैं पैसा सेंड किया हूँ, तो यहाँ पे मैं पे वाले ऑप्शन पे नीचे अगर करेंगे, क्लिक करेंगे तो यहाँ पे कितना बैलेंस भेजना है, तो वहाँ पे आप बैलेंस जो है अमाउंट को यहाँ पे जब सर्किल करना है, यहाँ पे अमाउंट लिखेंगे, फिर पे कर देंगे। तो यहाँ से
डायरेक्ट पैसा उसके अकाउंट में चला जाएगा उस यूपीआई के थ्रू जो आपका फ़ोन नंबर उसका है। ठीक है दोस्तों, यहाँ पे मैं ये बता दिया, आप मोबाइल नंबर पे भेज सकते हैं। टू सेल्फ, टू सेल्फ मतलब होता है अगर आप एक, एक या एक से ज़्यादा बैंक ऐड किए हुए हैं तो आप एक बैंक से दूसरे बैंक में अपने ट्रांसफ़र करना चाहते हैं बैलेंस, तो यहाँ से आप कर सकते हैं। आपका जैसे मैं एस बी आई का हुआ है, मैं सेंट्रल का ऐड किया हूँ, तो मान लीजिए कि मेरा S B S B I में भी है, तो मैं सेंट्रल से एस बी आई में इसके थ्रू मैं सेंड कर सकता हूँ। बट यहाँ पे सबसे पहले होगा कि अपना जो सेकंड वाला अकाउंट है वहाँ पे आपको ऐड करना पड़ेगा। ठीक है दोस्तों, ऐड न्यू बैंक बैंक यहाँ पे दे रहा है, तो सेकंड वाला बैंक आपको ऐड करना पड़ेगा। तो फोर्थ ऑप्शन दिया है टू बैंक, किसी के बैंक में डायरेक्ट भेजना चाहते हैं, मान लीजिए उसके पास मोबाइल नंबर नहीं है, तो अगर आप उसके डायरेक्ट बैंक में भेजना चाहते हैं तो यहाँ पे देखिए दिया हुआ है inter bank account detail first option, तो यहाँ से आप डायरेक्ट उसके बैंक में सेंड कर सकते हैं। सेकंड है यूपीआई आईडी और थर्ड है फोर्थ मोबाइल नंबर। तो यहाँ से आप उसके बैंक में या डिटेल जो है यहाँ पे अकाउंट नंबर और नीचे आईएफएससी कोड ये फिलअप करेंगे और प्रोसीड पे करेंगे। आपको बैलेंस मांगेगा कितना आप सेंड करना चाहते हैं, तो उतना इंटर करके आप सेंड कर सकते हैं। और सेकंड है यूपीआईडी। यूपीआई देख रहे हैं जैसे कि मैं बता चुका हूँ, अगर फ़ोन नंबर है या फिर आपको यूपीआई आईडी भी है तो वहाँ से आप आसानी से सेंड कर सकते हैं। थर्ड ऑप्शन है फ़ोन नंबर, मैं जैसा कि मैं पहले बता चुका हूँ आप फ़ोन नंबर से भी भेज सकते हैं। ठीक है दोस्तों, तो ये सब काफ़ी आसान हो जाता है आपको पैसा भेजने के लिए, क्योंकि paytm एक सुरक्षित और एक अच्छी ऐप है। तो यहाँ पे मैं चलता हूँ, अब ये वाला सेंड मनी का जो है मैं ये सेक्शन आपको बता चुका। अब मैं नेक्स्ट चलता हूँ माई paytm पे। माई paytm पे जैसे मैं बता चुका हूँ, यहाँ पे आपका डिटेल पूरा वही है सब कुछ, बैलेंस इंक्वायरी, बैलेंस और paytm बैंक, तो ये सब यहाँ पे डिटेल में बताने वाला हूँ कि आप कैसे इसको कर सकते हैं। तो यहाँ पे मैं पहला जो देख रहे हैं यहाँ पे बैलेंस एंड हिस्ट्री दिया है, तो सब यहाँ पे बैलेंस और हिस्ट्री पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आपका अकाउंट में जितना बैलेंस है और जहाँ जहाँ आप सेंड किए हैं वो सारी हिस्ट्री आप यहाँ से पता कर सकते हैं। ठीक है दोस्तों, तो यहाँ पे आप देख रहे हैं, तो चलिए मैं इसको ओपन करता हूँ। जस्ट मैं ये ओपन किया और यहाँ पे आप देख रहे हैं पहला है Paytm बैलेंस और दूसरा यहाँ पे देख रहे हैं सेंट्रल बैंक ऑफ इंडिया, जो बैंक आपका लिंक हुआ है। क्लिक बैलेंस करेंगे तो यहाँ पे आप Paytm पे मतलब जितना आपके अकाउंट में है वो यहाँ पे आपको प्राप्त हो जाएगा। तो मैं यहाँ पे क्लिक किया और यूपीआई डाला तो मेरे अकाउंट में दिखा दिया कितना बैलेंस है। और उसके बाद आते हैं Paytm बैंक में। यहाँ पे मैंने जैसे बताया कि आपको सबसे पहले केवाईसी होना ज़रूरी है अपने Paytm पे। जैसा कि मैंने अभी अभी ओपन किया है तो अभी मैंने केवाईसी नहीं किया है। आप सभी को केवाईसी अपडेट कराना ज़रूरी है। इसके लिए जो आप Paytm को जो भी बेनिफिट मिलेंगे वो आप ताकि इसके थ्रू प्राप्त कर सकें। और ये है Paytm वैलेट। तो यहाँ आप अपने वैलेट जैसे होता है दोस्तों, आप वैलेट में भी आप अकाउंट को पैसे को रख सकते हैं। और Paytm पोस्ट पेड है। तो ये सब आपका Paytm का फुल डिटेल है, माई Paytm का, जो आपको ऑप्शन यहाँ सेक्शन में दिया हुआ है। चलते हैं थर्ड में। तो यहाँ पे दिया है आपका रिचार्ज एंड बिल पेमेंट। यहाँ पे आप रिचार्ज कर सकते हैं मोबाइल का, डीडीएच का, इलेक्ट्रिसिटी बिल का, गैस का और ब्रॉडबैंड। तो काफ़ी यहाँ पे सेक्शन दिया हुआ है, काफ़ी है। तो यहाँ से आप हर एक चीज़ रिचार्ज कर सकते हैं, मोबाइल कर सकते हैं, डीडीएच कर सकते हैं। उसका डिटेल जैसे क्लिक करेंगे आगे मोबाइल नंबर मांगेगा, फिर आपको कितना पेमेंट करना है, कितना रिचार्ज करना है, तो यहाँ से आपका हो जाएगा। ठीक है दोस्तों, यहाँ आपका डीडीएच हो गया, इलेक्ट्रिसिटी बिल हुआ। तो पूरा अगर इसको जैसे क्लिक करेंगे जस्ट आगे आपका इलेक्ट्रिसिटी बिल का आईडी कस्टमर नंबर मांगता है, तो वहाँ से आप पेमेंट कर सकते हैं। और डीडीएच का और यहाँ पे ब्रॉडबैंड का, हालांकि इसमें जो भी दिया है हर एक चीज़ कर सकते हैं दोस्तों। ठीक है दोस्तों, आपको वीडियो कैसा लग रहा है दोस्तों ज़रूर बताइएगा। मैं आपके लिए बहुत मेहनत किया हूँ दोस्तों ये वीडियो लाने के लिए। तो यहाँ पे थर्ड सेक्शन है लोन एंड क्रेडिट कार्ड। यहाँ पे आप Paytm लोन ले सकते हैं और पोस्ट पेड अकाउंट भी ओपन करा सकते हैं, Paytm डेबिट कार्ड कर सकते हैं ओपन। तो यहाँ पे आप बेसिकली यहाँ पे लोन से रिलेटेड सारा डिटेल दिया हुआ है। अब यहाँ पे फोर्थ है यहाँ पे टिकट बुकिंग। जो टिकट बुकिंग का पूरा सेक्शन है, यहाँ पे आप फ्लाइट बुक कर सकते हैं, बस बुक कर सकते हैं, ट्रेन, मूवी, फास्टैग, मेट्रो का भी आप और कर सकते हैं। मेट्रो का भी का ट्रैवलिंग वाला होता है ना कि आप कहाँ से कितना दूर जाना चाहते हैं, तो वो सब उसमें कर सकते हैं। तो ये आपका देख रहे हैं, मैं ओपन किया हूँ फ़्लाइट का। तो फ़्लाइट आप कहाँ से कहाँ जाना चाहते हैं, जैसे मैं दिल्ली सेलेक्ट किया और मुझे जाना है बेंगलुरु। ठीक है दोस्तों, तो यहाँ पे मैं आफ्टर आफ्टर दैट मैं यहाँ पे डेट सेलेक्ट करता हूँ कि किस डेट पे आप जाना चाहते हैं। तो मैं यहाँ पे मान लीजिए कोई भी एनी डेट आप सेलेक्ट करिए, तो उस डेट को सेलेक्ट करेंगे और यहाँ पे यहाँ पे आप नीचे एडल्ट कितने लोग हैं, कितने जाएंगे आपके साथ, दो या तीन, यहाँ पे ऑप्शन मांगता है। फिर सर्च फ्लाइट, आप सर्च करेंगे कि उस दिन कौन-कौन सी फ़्लाइट है। ठीक है दोस्तों, यहाँ पे जैसा कि आप देखेंगे बहुत ही ढेर सारा फ़्लाइट है, मतलब इस दिन की कौन-कौन सी किस कंपनी की आपकी जाएगी, तो आप इसके मैनेज कर सकते हैं। इसके paytm के थ्रू फ़्लाइट भी बुक कर सकते हैं। यहाँ पे सब कुछ डिटेल आपका दिया हुआ है। ठीक है दोस्तों, यहाँ पे आप देख रहे हैं टाइमिंग दिया हुआ है, बैलेंस दिया हुआ, कितना लगेगा। तो यहाँ पे आप ये सब फ़्लाइट भी बुक कर सकते हैं। आफ्टर दैट आप देखते हैं यहाँ पे जैसे मैंने बुक किया और ये कंटिन्यू करेंगे तो आपके अकाउंट से बैलेंस कट जाएगा और इस दिन की आपकी फ़्लाइट बुक हो जाएगी। ठीक है दोस्तों, और यहाँ पे इंश्योरेंस और काफ़ी यहाँ पे चलता रहता है डिस्काउंट भी, तो आप उसके हिसाब से आप मैनेज कर सकते हैं। ठीक है दोस्तों, आगे प्रोसीड करेंगे तो आपका हो जाएगा टिकट बुक। तो आफ्टर दैट आप देखेंगे फिर मैं बस का यहाँ पे बुकिंग दिया हुआ है कि बस, बस भी आप बुक कर सकते हैं ऑनलाइन। तो यहाँ पे आप देख रहे हैं मैं बस वाले सेक्शन में जाता हूँ। तो ट्रैवलिंग आप कितने किसके किसके बीच आप करना चाहते हैं वो यहाँ पे पूरा डिटेल आपको देना पड़ेगा। तो मैं ऐसे रैंडम ही सर्च करता हूँ कि आप मान लीजिए आप दिल्ली से चेन्नई जाना चाहते हैं, तो मैं ये डेट पे चेक करना चाहता हूँ। लगता है अभी इसका सर्वर नहीं है सही बस वाला, तो इसको मैं देखता हूँ दोस्तों। चलते हैं नेक्स्ट सेक्शन में। तो यहाँ पे आप ट्रेन का देखते हैं, थर्ड है ट्रेन का टिकट आप बुक कर सकते हैं। तो यहाँ पे आप ट्रेन वाले पे सेक्शन पे जाएंगे तो यहाँ पे आपको ट्रैवलिंग वाला देगा कि आप किसके किसके बीच आप करना चाहते हैं, किस किस स्टेशन के बीच। तो यहाँ पे नीचे जैसे आएंगे, मैं सिलेक्ट करना चाहता हूँ कि आप दिल्ली से आप जाना चाहते हैं बेंगलुरु के लिए, तो आप यहाँ पे डेट नीचे आप सेलेक्ट करिए कौन से डेट पे जाना चाहते हैं। तो यहाँ पे डेट सेलेक्ट करने के बाद ट्रेन सर्च करेंगे, आपको ये सारी ट्रेन मिल जाएंगी। उस डेट पे जो भी ट्रेन जाएगी वो आपको यहाँ पे पूरा डिटेल मिल जाएगी। ठीक है दोस्तों, तो यहाँ पे आप देख रहे हैं कि ये सब डिटेल्स दिया हुआ है कि कौन-कौन सी सीट अभी खाली है, कौन सी नहीं। तो बहुत ही इसमें ट्रेन दिया हुआ है, जो आपको बेटर लगेगा वो आप यहाँ से सिलेक्ट कर सकते हैं। ठीक है दोस्तों, तो आप ज़रूर से ज़रूर वीडियो को लाइक और शेयर करिएगा कि मेरी वीडियो कैसी लगी। आफ्टर दैट मैं चलता हूँ नेक्स्ट सेक्शन पे। तो यहाँ पे आपको मूवी जो है टिकट दिया है, यहाँ मूवी का टिकट भी आप जो है वो भी बुक कर सकते हैं बहुत ही आसानी से। यहाँ पे जस्ट ओपन करेंगे, आफ्टर दैट आप अपना एरिया जो है वो सेलेक्ट करेंगे और होटल भी यहाँ पे दिया हुआ है। मतलब काफ़ी यहाँ पे इंटरफेस इतना कूल बना दिया हुआ है paytm कि आपको कहीं भटकने की ज़रूरत नहीं है। हर एक चीज़ आप आसानी से paytm पे कर सकते हैं। इसका इंटरफेरेंस बहुत ही अच्छा है दोस्तों। ठीक है, अब मान लीजिए आपको होटल बुक करना हुआ तो यहाँ से आप होटल भी आराम से बुक कर सकते हैं, बहुत ही आराम से, विदाउट एनी। और यहाँ पे आपको डिस्काउंट भी मिल जाता है दोस्तों, कि आपको डिस्काउंट भी चाहिए तो यहाँ से आसानी से आप हो सकते हैं। टिकट बुकिंग का हो गया, ठीक है दोस्तों। तो यहाँ पे आगे सब फास्टैग वो सब दिया था। तो यहाँ पे इंश्योरेंस का है, ये एक बहुत ही अच्छा है इंश्योरेंस का जो दिया है, ये मैंने इंश्योरेंस खुद कराया हुआ है। तो यहाँ पे आपको इंश्योरेंस क्लिक करने के बाद आपको वहाँ पे गाड़ी नंबर डिटेल आपको देना पड़ेगा। आफ्टर दैट पूरा इंश्योरेंस आपको बता देगा कि कितना आपको बेनिफिट मिलेगा, कितना आपका प्रोसेस, अ, उसमें है आपका, कि कितना आपको डिस्काउंट चल रहा है उस पे मिल जाएगा। कार इंश्योरेंस पे भी मिल जाएगा, लाइफ इंश्योरेंस और बाइक पे, तीनों आपको आराम से बहुत ही अच्छा आराम से मिल जाएगा दोस्तों। और यहाँ पे ये कैशबैक पॉइंट कुछ दे रहा है दोस्तों यहाँ सेक्शन पे, और नीचे है paytm फर्स्ट गेम, यहाँ पे भी कुछ दे रहा है दोस्तों। शॉप एंड मॉल, यहाँ पे आप शॉपिंग भी कर सकते हैं, डिस्काउंट भी यहाँ पे देता है paytm बहुत ही अच्छे रेट पे। तो ठीक है दोस्तों, आप paytm से बहुत हर एक चीज़ आप कर सकते हैं। और यहाँ पे आपको देख रहे हैं कि paytm हेल्थ जो दिया है, यहाँ पे आप कोरोना बेसिकली जो डोज है उसके लिए आप बुक कर सकते हैं, हम्म, स्लॉट बुक कर सकते हैं आसानी से। तो यहाँ पे जैसा कि मैं यहाँ पे बुक करना चाहता हूँ कोविड नाइन्टीन वैक्सीनेशन स्लॉट, तो यहाँ पे आप अपना पिड जो यहाँ पे सॉरी दोस्तों पिन नंबर जो है, पिन कोड यहाँ पे आपको देना पड़ेगा। जैसा कि आप यहाँ देख रहे हैं पिन कोड सर्च करेंगे तो यहाँ से आपको जहाँ पे स्लॉट खाली रहेगा वहाँ पे बहुत ही आसानी से आपका यहाँ आप देख रहे हैं स्लॉट दिया हुआ है, तो बुक करके आप जा सकते हैं, अपना डोज लगवा सकते हैं इस Paytm के माध्यम से, और ये फ्री अवकाश है। तो ये सब पूरा डिटेल दिया हुआ है दोस्तों। तो आप Paytm के बारे में कैसा क्या जानते हैं अपनी राय ज़रूर दीजिएगा दोस्तों। मेरा वीडियो कैसा लगा ये ज़रूर से ज़रूर बताइएगा दोस्तों, क्योंकि मैं आपके लिए वीडियो काफ़ी दिन से सोच रहा था लाने के लिए। और मेरा वीडियो देखने के लिए धन्यवाद दोस्तों। ज़रूर से ज़रूर शेयर कीजिएगा अपने मित्रों भाइयों के बीच में।